Hello everyone, today we are going to study important antonyms part third. इससे पहले पार्ट वन और टू को हमने कवर कर लिया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। आप इन वीडियोस को भी ज़रूर देख लीजिए। फ्रेंड्स, ये antonyms आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, काफ़ी आपके एग्जाम्स में आने के काफ़ी चांस हैं, क्योंकि ये सारे antonyms अब तक कई बार एग्जाम्स में रिपीट हो चुके हैं, इसीलिए ही इनको आप इस वीडियो में लेक्चर में हमने ऐड किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं antonym number thirty one, innate. Innate means होता है प्राकृतिक या फिर सहज, ठीक है। इसका antonym फाइंड करना है। ऑप्शन नंबर ए देख लीजिए, इनबॉर्न। इनबॉर्न का मतलब होता है जन्मजात, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी है अनयूजुअल। अनयूजुअल मीन्स होता है असामान्य। ऑप्शन नंबर सी है एक्वायर्ड। एक्वायर्ड का मतलब होता है ग्रहण किया हुआ, ठीक है। नंबर डी है नेचुरल। नेचुरल का मतलब होता है प्राकृतिक, ठीक है, यानी कि प्राकृतिक और इनेट, तो ये हो गया है इसका सिनोनियम्स, ये तो होगा नहीं, ठीक। इसके बाद जन्मजात। जन्मजात जो होता है वो प्राकृतिक होता है, तो ये भी नहीं होगा। अनयूजुअल और एक्वायर्ड, जन्मजात और सहज, यानी कि जो कंफर्ट फील करता है, यानी कि एक्वायर्ड। एक्वायर्ड क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा antonyms, यानी कि इनेट का प्राकृतिक या सहज या फिर नेचुरल कह सकते हैं, इसका जो antonym बनेगा वो बनेगा एक्वायर्ड। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Now number thirty two, reprisal. Reprisal means होता है बदला, ठीक है। इसका antonym चेक कर लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए है एग्जैम्पशन। एग्जैम्पशन होता है माफ़ी मांगना, माफ़ी। ऑप्शन नंबर बी है रिलैक्सेशन, यानी कि रियायत देना, छूट दे देना। ऑप्शन नंबर सी है फॉरगिवनेस, यानी कि क्षमा देना, माफ़ी देना, माफ़ करना। ऑप्शन नंबर डी है रिलीफ, यानी कि राहत देना, चैन देना, सुकून देना, कंफर्ट देना, ठीक है। रिप्राइजल मीन्स होता है बदला, तो बदले का जो antonym बनेगा वो बनेगा फॉरगिवनेस, यानी कि क्षमा करना, माफ़ करना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Now MCQ number thirty three है नाक। नाक मीन्स होता है कौशल, युक्ति, आदत या हैबिट, ठीक है। इसके काफ़ी सारे मीनिंग होते हैं। इसका antonym फाइंड करना है। ऑप्शन नंबर ए है टैलेंट। टैलेंट मीन्स होता है प्रतिभा, तो ये तो होगा नहीं, ठीक है, क्योंकि कौशल भी इसका मीनिंग है, हैबिट आदत, युक्ति, तो ये तो टैलेंट तो होगा नहीं, इसको आप काट दीजिए, ठीक है। इसका मतलब है बी डलनेस, यानी कि थोथरापन। अगर यहाँ पर कोई कौशल है यानी कि एक्सपर्ट है और वो डलनेस है उसके अंदर, तो इसका antonym बन गया है, तो ये इसका antonym हो जाएगा। बात करें ना डेक्सरिटी की, डेक्सरिटी बोलते हैं हम निपुणता को, कौशल को, ये भी इसका सिनोनिम बन गया है, ठीक है। बैलेंस को बोलते हैं हम संतुलन, तो नाक का जो antonym बनेगा वो बनेगा डलनेस। नंबर थर्टी फोर है पर्नीसियस। पर्नीसियस को आप जानते हैं, पर्नीसियस मीन्स होता है घातक, हानिकारक। इसका antonym क्या होगा, इसका antonym फाइंड करते हैं। ऑप्शन नंबर ए है प्रोलोंग। प्रोलोंग मीन्स होता है लंबा, ठीक है।
ऑप्शन नंबर बी है रूनस। रूनस मीन्स होता है विनाशकारी, क्योंकि वर्ड से बना है रुन से। रुन माने क्या होता है? तबाह कर देना, बर्बाद कर देना। तो ये रूनस का मतलब होता है विनाशकारी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी है रुथलेस। रुथलेस मीन्स होता है निर्दयी या कठोर, ठीक है। नंबर डी है बेनिफिशियल। बेनिफिशियल मतलब होता है लाभकारी। परनीसियस मतलब होता है हानिकारक और बेनिफिशियल मीन्स होता है लाभकारी, यानी कि परनीसियस का antonym क्या बन गया है? बेनिफिशियल, यानी कि लाभकारी। तो ये नेक्स्ट देखते हैं। नंबर थर्टी फाइव वर्ड है ऑपुलेंस। ऑपुलेंस मीन्स होता है अधिकता, समृद्धि या प्लूरैलिटी, ठीक है। इसका antonym फाइंड करेंगे। पहला ऑप्शन है लग्जरी। लग्जरी का मतलब होता है विलासिता, ये तो इसका होगा नहीं। इसके बाद नंबर बी देख लेते हैं ट्रांसपेरेंस, यानी कि पारदर्शिता, पारदर्शी होना, ये तो किसी कीमत पर नहीं होना है। इसके बाद है वेल्थ। तो वेल्थ यानी कि अधिकता होना, वेल्थ धन दौलत, ये भी इससे कुछ antonym नहीं बनेगा इसका। ये है नंबर फोर है पॉवर्टी। पॉवर्टी मतलब होता है गरीबी, दरिद्रता, यानी कि वहाँ अधिकता हो रही है, यहाँ पर दरिद्रता हो रही है, यानी कि समृद्धि है, प्लूरैलिटी है, यहाँ पर गरीबी है, तो इसका antonym बन जाएगा पॉवर्टी। ऑपुलेंस का antonym बनता है पॉवर्टी, पॉवर्टी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट नंबर है थर्टी सिक्स, वर्ड है बोल्ड। बोल्ड का मतलब होता है निर्भीक, साहसी, निडर, ठीक है, ब्रेव। इसका antonym क्या होगा? कॉटियस। कॉशियस का मतलब होता है सावधान, सतर्क, चौकस। टिमिड मीन्स कायर, रूड मतलब असभ्य, गवार, अनसिविलाइज्ड। प्राउड का मतलब होता है घमंडी, अहंकारी, ठीक है। तो बोल्ड मीन्स साहसी और टिमिड मीन्स होता है कायर, तो इसका antonym क्या बन जाएगा? बोल्ड का antonym होता है टिमिड, कायर। नंबर थर्टी सेवन वर्ड है फॉर्मर। फॉर्मर का मतलब है दो में से जो पहला वाला है वो। इसका antonym फाइंड करना है। वर्ड देख लेते हैं। पहला लेटर, लेटर का मतलब बाद में, ठीक है। नंबर बी है लेटर। लेटर का मतलब होता है कि दो में से जो बाद वाला है वो, यानी कि इसका antonym बन गया है ये। फॉर्मर मतलब दो में से पहला वाला और लेटर का मतलब है दो में से बाद वाला। इनफॉर्मल ये भी नहीं होगा। और लेटेस्ट का मतलब होता है आधुनिकतम, जो लेटेस्ट है, यानी कि ये तो कुछ नहीं है, तो इसका फॉर्मर का antonym बनता है लेटर। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट नंबर है थर्टी एट, वर्ड है इमिटेशन। इमिटेशन आप जानते हैं, इमिटेशन को हम नकल करना बोलते हैं, प्रतिरूप कहते हैं, कार्बन कॉपी कहते हैं। इसका जो antonym है वो फाइंड करना है हमें। स्पूरियस। स्पूरियस मीन्स होता है जाली, बनावटी, बोगस। नंबर बी है अनअडल्ट्रेड, यानी कि मिलावट रहित, ठीक है, अनमिक्स्ड। जी नाइन यानी कि वास्तविक, असली, असल, हकीकत। क्रूड का मतलब होता है अपरिष्कृत, यानी कच्चा, अनप्यूरिफाइड। इमिटेशन मतलब होता है नकल और यानी कि जाली, किसी के जैसा बना हुआ, और जिनाइन यानी कि जो बिल्कुल वास्तविक है, तो इसका बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी। antonym होगा इमिटेशन का ऑप्शन नंबर सी, जिनाइन, वास्तविक।
फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और आप भी इस antonyms के आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करते रहिए, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि आपका आंसर सही है या गलत है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नंबर 39 है, वर्ड है इंसेसेंट। इंसेसेंट का मतलब होता है कॉन्टीन्यूअस, लगातार, कांस्टेंट, ठीक है। इसका antonym चेक कर लेते हैं, कॉन्टिन्यूअस यानी कि लगातार, ये तो हो गया इसका synonyms. इंटरमिटेंट का मतलब होता है रुक रुक कर, अनसीजिंग यानी कि लगातार, निरंतर, कंटिन्यूअस, तो ये भी इसका क्या हो गया है, सिनोनिम्स हो गया है। कांस्टेंट भी नियत है, लगातार है, तो ये भी इसका सिनोनिम तरीके से हो जाएगा, कॉन्स्टेंटली हम बोलते हैं, ठीक है, तो ये भी इसका सिनोनिम हो जाएगा तरीके से। तो antonym होगा इंटरमिटेंट यानी कि रुक रुक कर, इंसेसेंट का antonym हो जाएगा इंटरमिटेंट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नंबर 40 है इटरनल। इटरनल तो आप जानते हैं अपरिवर्तनशील होता है, स्थायी होता है, शाश्वत होता है, ठीक है। इसका antonym फाइंड करना है यूजुअल। यूजुअल का साधारण, मामूली, एक्टिव सक्रिय, रियलिस्टिक वास्तविक और टेम्परेरी यानी कि क्षणिक, तो इसका antonym बन जाएगा टेम्परेरी। इटर्नल का मतलब होता है अपरिवर्तनशील, जो स्थायी है, जो टिका हुआ है, लंबे समय से चला आ रहा है, और इसका antonym बन जाएगा क्षणिक यानी कि टेम्परेरी, जो एकदम से ख़त्म हो जाए। नंबर 41 है, वर्ड है कॉमेडी। कॉमेडी का तो आप जान ही गए होंगे, आंसर होगा ट्रेजेडी, ठीक है। लेकिन बात कर लेते हैं इनकी, क्योंकि ये फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर है। ट्रायोलॉजी कहते हैं किसी नाटक के तीन हिस्से, उसे ट्रायोलॉजी कहते हैं। लाइमरिक को बोलते हैं हम, लाइमरिक क्या होता है? लाइमरिक होती है तुकबंदी, जिसमें इंसान को हंसाया जा सकता हो, ठीक है। क्लर्गी क्या होता है? क्लर्गी होता है पादरियों का समूह। नंबर 42 है फ्लिपेंट। फ्लिपेंट मीन्स क्या होता है? फ्लिपेंट मीन्स होता है गंभीरता का अभाव, यानी कि कोई बात आपकी सीरियस नहीं ले रहा, इस तरीके से आप तो समझाए जा रहे हो बच्चों को, लेकिन वो सीरियस नहीं ले रहा, आपकी बात को समझ नहीं रहा कि आप क्या कहना चाह रहे हैं, बस सुन रहा है, निकाल रहा है कान से, तो यह है गंभीरता का अभाव, अभाव फ्लिपेंट। इसका antonym क्या होगा? शैलो, छिछला, यानी कि ऊपर ऊपर से ही। नंबर बी है सक्सेसफुल, यानी कि सफल। ऑप्शन नंबर सी है सीरियस, यानी कि गंभीर है। नंबर डी है स्ट्रॉन्ग, यानी कि बलवान है, मजबूत है। तो फ्लिपेंट यानी कि गंभीरता का अभाव, जो कि आपकी बात को सीरियस नहीं लेता। एक है सीरियस, जो बात को सीरियसली ले रहा है, तो इसका antonym बन जाएगा फ्लिपेंट का सीरियस। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नाउ एमसीक्यू नंबर 43 है इंसिपिड। इंसिपिड मतलब होता है बेस्वाद, स्वादहीन, ठीक है, जिसमें कोई स्वाद आपको बिल्कुल ना आए, अच्छा ना लगे आपको, ठीक। इसका आंसर आप फ्रेंड हमें कमेंट बॉक्स में देंगे। एक बार मैं इनके एमसीक्यू बता देता हूँ आपको। ब्लैंड, ब्लैंड मीन्स होता है बेस्वाद, नीरस, यानी कि इसका सिनोनिम बन गया है ये तो, ठीक है। फ्लेवरलेस भी बेस्वाद हो गया है, तो ये भी सिनोनिम बन गया है।
फ्लैट भी बेस्वाद होता है, ठीक है, और टेस्टी, टेस्टी मतलब स्वादिष्ट होता है। तो इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप कीजिए, आई थिंक आप बता सकते हैं। नंबर 44 है हार्श। हार्श का मतलब कड़वा बोलने वाला, बेकार बोलने वाला, जिसकी आवाज़ अच्छी ना हो, कर्कश, कटु, ठीक है। इसके ऑप्शन देख रहे हैं, स्ट्रिक्ट यानी कि कठोर, कर्कश, बड़ा स्ट्रिक्ट है। जेंटल है, नम्र है, सभ्य है, हल्के से बोलने वाला है, प्यार से बात करने वाला है। जोवियल आनंदित और हंसमुख इंसान को बोलते हैं। सोम्बर बोलते हैं धुंधले को, ठीक है। हार्श यानी कि कठोर है और जेंटल का मतलब सॉफ्ट है, तो इसका antonym बन जाएगा जेंटल। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है 45, वर्ड है इंजीनियस। इंजीनियस हम बोलते हैं क्लेवर को, चालाक को, ठीक है। इसका जो हमें antonym फाइंड करना है वो देखना है डिसऑनरेबल यानी कि अनैतिक, लज्जाजनक, ये तो हो नहीं सकता है। नंबर बी है क्रिएटिव, क्रिएटिव का मतलब रचनात्मक, ये भी नहीं होगा। नंबर बी है आर्टफुल, आर्टफुल का मतलब है धूर्त, चालाक, ये भी, तो इसका सिनोनिम बन गया, ठीक है। स्टूपिड, स्टूपिड हम बोलते हैं बेवकूफ़ को, मूर्ख को, तो ये बन गया इसका antonym. तो इंजीनियस माने चालाक, चतुर होता है और स्टूपिड माने बेवकूफ़ होता है, मूर्ख होता है, तो ये बन गया इसका antonym. सो फ्रेंड, आज के लेक्चर में हम 15 MCQs को ही कवर करेंगे। वीडियो आपको हेल्पफुल लगी है तो एक लाइक ज़रूर दीजिए और अपना रिव्यू आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए कि वीडियो आपको कैसी लगी है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.